अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं प्रोज के अंदर कि हमारे पास जो एक वैरायटी अवेलेबल है जिसका नाम है पिक्टोरियल्स, और हम देखेंगे कि पिक्टोरियल्स में हमारे पास किस किस्म की पिक्चर्स बुक अवेलेबल हैं, उनके क्या नाम हैं, उनमें क्या डिफरेंसेस हैं और वो हम किस उम्र के बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं बोर्ड बुक से, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बोर्ड बुक कार्डबोर्ड के पेजेस होते हैं इसके अंदर, और सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप इससे अब बर्थ के बाद दो साल तक के बच्चे को दे सकते हैं। और आप जानते ही हैं कि छोटे बच्चे किताबों को सबसे पहले मुंह में लेते हैं, या जहाँ जाते हैं किताबों को वहाँ लेके जाते हैं। अगर वो नहा रहे हैं तो किताब उनका टॉय होती है और वो उसको सीधे टब के अंदर डाल देते हैं। तो कार्डबोर्ड के पेजेस का फ़ायदा ये होता है कि वो वेयर और टीयर से बच जाते हैं और ये एक हार्ड पेजेस होते हैं, और बच्चों की जो फ़िज़िकल रिक्वायरमेंट्स हैं जैसे किताब को मुंह में ले लेना या उसको फोर्सफुली खोलना, वो इसको स्टैंड बाय कर जाती हैं। सो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये आती है कि कई दफ़ा हम इसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स भी डाल देते हैं छोटे बच्चों के लिए, ताकि वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो और इसमें एक टॉय का इमेज जो है वो इंस्टिल हो सके। फॉर एग्जांपल हमारे पास बोर्ड बुक के अंदर ऐसी भी बुक्स हैं जिसके अंदर म्यूज़िक भी है, जिसके अंदर साउंड भी है। जब हम किसी पिक्चर को टच करते हैं तो उसके अंदर से म्यूज़िक और साउंड निकलता है। इसके अंदर आप डिफरेंट टेक्सचर्स यूज़ कर सकते हैं, पेपर और बोर्ड के अलावा कपड़े और क्लोथ्स और डिफरेंट वैरायटी ऑफ टेक्सचर्स जो हैं, जैसे जूट है, मुख्तलिफ़ किस्म का फ़र है, वो भी इस्तेमाल हो सकता है। और इससे होता ये कि बच्चे जो हैं वो किताबों को बड़े इंटरेस्टिंगली लेते हैं, उसको टच करके देख सकते हैं, उसको अपने साथ रब करके देख सकते हैं, आ, उसको उखाड़ने की कोशिश करते हैं, उनका इंटरेक्शन इससे बहुत बेहतर हो जाता है। और क्या चीज़ हो सकती हैं, थीम्स क्या हो सकते हैं हमारे पास बोर्ड बुक के अंदर? एनिमल्स हैं, रिपीटेटिव टेक्स्ट है, ब्राइट एनर्जेटिक इलस्ट्रेशंस हम उसके अंदर इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि बच्चों की उम्र बहुत छोटी है इसलिए बहुत सिंपल किस्म के इलस्ट्रेशन इस्तेमाल करते हैं जिनमें मिनिमम कलर्स हों, ब्राइट हों, बहुत सिंपल लाइंस हों, जिसको हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं कि वो कैसी होनी चाहिए, तो हमें ये बोर्ड बुक्स के अंदर मिल जाती हैं। अगली बुक्स आती हैं जो पिक्चर पिक्टोरियल बुक्स हो सकती हैं, उनका नाम है concept book. Concept books are very simple, as के नेम सजेस्ट करता है उनका, इनके अंदर कॉन्सेप्ट्स मौजूद होते हैं। आप फॉर एग्जांपल वो डिफरेंट आइडियाज़, डिफरेंट एक्टिविटीज़ को आप बता रहे होते हैं। वो कॉन्सेप्ट जो हैं वो एकेडमिया से रिलेटेड हो सकते हैं, अल्फ़ाबेट हो सकते हैं, काउंटिंग हो सकती है, नेम्स ऑफ कलर्स हो सकते हैं, टाइम के बारे में हो सकते हैं, शेप्स के बारे में हो सकते हैं, हेल्दी ईटिंग के बारे में हो सकते हैं, डे एंड नाइट के बारे में हो सकते हैं, मंथ्स के बारे में हो सकते हैं। तो इस इस किस्म की जो कॉन्सेप्ट बुक होती हैं ये भी मोस्टली पिक्टोरियल बुक होती हैं, क्योंकि हम स्टार्ट इन्हें टू इयर्स से करते हैं इसलिए इसके अंदर पिक्चर्स जो हैं आपको ज़्यादा नज़र आती हैं और आठ साल तक के बच्चे के लिए ये बहुत आराम से आपको अवेलेबल होती हैं। देन आपके पास अगली बुक आ जाती है इजी रीडर या अर्ली रीडर्स के नाम से।
अब इन बुक्स में क्या होता है, ये बुनियादी तौर पे हम बच्चों को तब शुरू करवाते हैं जब बिगिनिंग रीडिंग होती है, जब बच्चे आते हैं और हम उनको रीडिंग शुरू करवा रहे होते हैं। सो ये किताबें बहुत ही ईजिली लिखी जाती हैं, इनके अंदर बहुत कम टेक्स्ट होता है, थोड़े से वर्ड्स होते हैं और ढेर सारी पिक्चर्स होती है। आ, ये इस बुक का मेन फीचर है। Large text blocks are used and include photos, serve more as a illustration than as a crucial point. So बुनियादी तौर पे इसके अंदर जो भी आप टेक्स्ट इंट्रोड्यूस करते हो, चाहे वो वर्ड्स की फॉर्म में हो या सेंटेंसेस की फॉर्म में हो, उसको हम बड़ा करके बोल्ड करके लिखते हैं और उसके साथ बड़ी सी हमारी इलस्ट्रेशंस होती हैं ताकि वो आसानी से पढ़े जा सकें और आ, बच्चे जो हैं उसको सिंपली समझ सकें। उसके अंदर कोई बहुत कॉम्प्लेक्स थीम या प्लॉट्स नहीं होते, उसके अंदर एक सिंपल पॉइंट होता है जिसको वो एक्सप्लेन किया जा रहा होता है। चार से आठ साल तक के बच्चों के लिए हम ईजी रीडिंग की बुक्स जो हैं आ, वो लेके आते हैं और उनके साथ रीडिंग को स्टार्टअप करते हैं। अगली हमारे पास पिक्टोरियल बुक्स जो आती हैं वो नॉन फिक्शन बुक्स आ जाती हैं। Non fiction straight forward pictures होती हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको नए कॉन्सेप्ट से जो है इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। यहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड का मतलब ये है कि उसके अंदर कोई नॉन फिक्शन चीज़ नहीं होती, बल्कि वो फैक्ट्स बेस होती है। जो चीज़ जैसी नज़र आती है वो वैसी उसको दिखाई जाती है। हमारे पास नॉन फिक्शन जो इलस्ट्रेशंस होती हैं उनमें ड्राइंग्स भी हो सकती हैं, पेंटिंग्स भी हो सकती हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है रियल फ़ोटोग्राफ्स। रियल फ़ोटोग्राफ्स भी होती हैं। अब इसके अंदर जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें समझने की ज़रूरत है कि जो आपकी फैक्चुअल स्टोरी है जो कि बिल्कुल फैक्ट बेस है, उसमें कोई फैंटेसी कोई इमेजिनरी शामिल नहीं है। आ, ये बच्चों को किस चीज़ के लिए हेल्प करती है? Less receptive non fiction reader and teach them interesting fact. So बुनियादी तौर पे ये उनको फैक्ट्स से मुतल्लिक नॉलेज प्रोवाइड करने में हेल्प आउट करती है। अब बहुत सी ऐसी बुक्स हैं जैसे हमारे पास एनिमल्स हैं, पेट्स के ऊपर बुक्स हैं कि पेट्स कौन होते हैं और वो एनिमल्स जो पेट्स नहीं होते वो कौन होते हैं। हमारे पास कार्निवोरस एनिमल्स कौन से हैं। सो जो बहुत साइंस से रिलेटेड टॉपिक हैं उनके अंदर मोस्टली पिक्चर फोटोग्राफ्स होती हैं। Last but not the least, wordless book. तो वर्डलेस बुक वो किताबें होती हैं जिनके अंदर कोई भी वर्ड मौजूद नहीं होता, सिर्फ तस्वीर मौजूद होती हैं। मकसद ये होता है कि हम तब बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाते हैं जब बच्चों को अभी पढ़ने बिल्कुल भी नहीं आया होता। सो वो करते क्या है कि वो तस्वीरों को देखते हैं और अपनी कहानी बिल्डअप करते हैं। उनकी कहानी बिल्डअप करने का बेहतरीन तरीका ये है कि उनके साथ ज़रूर एक एडल्ट होना चाहिए जो उनसे तस्वीरों को डिस्कस करे, सीक्वेंस को डिस्कस करे, तस्वीरों में क्या हो रहा है उसको डिस्कस करे और हर दफ़ा एक नई कहानी लेके सामने आए। शुरू में आप डिस्कस करके कहानी सुनाते हैं, बाद में बच्चे उसमें से अपनी कहानी खुद निकाल लेते हैं। अब वर्डलेस बुक में बहुत वैरायटीज़ अवेलेबल हैं, दे आर वेरी इंटरेस्टिंग। दो साल के बच्चे से हम शुरू करते हैं उसके लिए वर्डलेस बुक बनाना, और बारह साल तक के बच्चों के लिए वर्ड वर्डलेस बुक अवेलेबल हैं। तो you can go and check them out. आप इनको देखें, इन्हें पढ़ें, इन्हें ढूंढें। I am sure कि आप इनको बहुत इंजॉय करेंगे।